अपने सुनीता सर्मा चेनल पर कैसे हो आप सब आई होप आप सब अच्छे होंगे और हम भी अच्छे हैं और आज है मंडे तो हर हर महादेव आप सबी को और सुवैसे कोई ब्लॉगी शुरू नहीं किया सुवैसे ऐसे आलस में रहेगे क्योंकि ऐसा होता है हमारे पास अगर ब्लॉग तयार होता है तो फिर हमें आलस आ जाता है कि चलो कोई नहीं सुरू कर देंगे बाद में और बाद में तो फिर बाद ही हो जाती है फिर तो काम में लग जाते ना एक बार तो फिर ध्यान नहीं रहता और एक बार हम सुरू कर देते ना तो फिर चलता रहता है तो मेरे भुबरत किस के लिए ऐती सो चो खाना पिना बनाने के बाद में के बाद नो झालना यहाती थी ना सब डिए Онब केवाद गाजर किस पोड़ी किस चीज का बनाया मैंने दो कॉना करता हैं तो शह वी दगिंदे 연락 शार यह पाद का दो के लिए लेगन में आ शब आया के ल मलाई का. दो दिन की मलाई थी तो लेकिन बहुत अच्छा बना मैंला भी बहुत अच्हा बन गया जल्दी से जयसे रहा मिलाकी कहा देल्ज। बना चुके हुँ इस तर वीडियो पे दिखा चुके हुप लाकि की लौज न अ लाट वालि थो मावे तो बनती है हर चीज लेकिन लाए की घर में क्या है मलाई हर किसी के घर में होती है, सब के घर में मलाई जरूर रखते हैं, क्योंकि दूद लेते हैं, तो मलाई क्या करते हैं, मलाई उठा के रख देते हैं, तो दो दिन की मलाई में आराम से बन जाता है, और गाजर के हलूव में घी की भी थोड़ी सी जरूवत होती है, इसलिए तो इसलिए नहीं डाला था क्योंकि मेरा घर का मावा था और मैं क्या करती हूं जैसे मावा बनाना है मुझे तो उसमें फिर थोड़ी सी जो एक दो दिन की मलाही होती है उसको भी मावे में डाल ले तो अच्छा हो जाता है तो इसलिए क्या है कि घी डालने की अलग से जरोत होती है और इसी तरीके से मैंने मावे का मतलब मालाही का आज हालोवा बनाया और वह भी बहुत अच्छा लगा और पता है द्यानी निरा आप लोगों से सेर करने का जैसे कि मैंने बताया भी वीडियो सुरू करने की याद ही रही सुवैसे और आप साम का टाइम हो रहा है अच्छा भी बहुत मेरा टो शाम को मैं तो अपने अलू फ्राय करूंगी और प्रिया के लिए खाना अब्रिया तो चो खाना बनेगा वहिस खालेगी और बाकी मैं बनाऊंगी अपने लिए अलू बरत वाले वही चीज हमें सिम्पल लगती है सबसे इम्पल ना आलू लग लेकिन मुझे ज्यादा पसंद है मैं हमेसा ना भी से खाती हूं तो मैं तो अपने आलू रखूंगी अभी बॉल करने के लिए रखूंगी किचिन में जा रही हूं अब थोड़ा लेट भी हो रहा है और भाई भावी कल चले गए तो वह वीडियो अभी चल रहे हैं पीछे से तो इसलिए हो सकता है यह वीडियो कदले जाए क्यूंकि मंदय का वीडियो और साइथ पता नहीं एक दू दिन बात जाएगा अब तो अच्छा तो नहीं लग रहा घर ना उनके जाने से खाली सब हो गया कोई भी आ जाता ना तो अच्छा लगता है घर में क्योंकि थोड़ा बच्चों का भी टाइम पास हो जाता है और यह तो भाई मेरा ऐसा है कि साथ में रहता है मेरे किचिन में काम करूंगी ने तो वही उड़ी पैठ जाएगा बाते बनाता रहेगा फिरिधर उड़ी छось आध्यिक्ति ऑन ठवाता हिर फिर गमरे में की सबकी सुनाएगा फिर और कोई हसी की बात होंगी तो बहुत जयादा हसी दिलवाता यह तो मतलब किसी को बूर नहीं होने देगा विल्कुल है अगर हम कम किशिन में हो तो सब किशिन में होगी इसके साथ इस होता थोड़ा ज़सा पार होता है और सब ही मेरे तो बहुत अच्छी इस mum说 केसे सभी भाई आप लोगों नहीं देखें हैं इस Franik the same प्रभी आता रहता है वो भी इसी तरह के से और पता है कभी जरुवत पड़ती है ना तो चाय बना के भी पी लेते हैं ऐसा लिए भाईयों को आदत है मेरी तो अच्छे जैसे मैं नहीं हूं अब बच्चे हैं तो अपना कर लेंगे तो ऐसे भाईया मेरे और अच्छा नहीं चले जाते हैं तो थोड़ा सा खाली सा होता है इसलिए कोई वीडियो शुरू नहीं किया सुवैसे आज ना मनी नहीं किया था तो चलिए अब काम पर लगते हैं और पर सबसे पहले रखूंगी आलू वायल करने के लिए और उसके बाद इनके लिए बनाऊंगी आज मैथी म इसका बंब हो चैने काम पर और आज बात कितनी हो गई मेरी छै मिनट बात हो गईगी आप से चलते चीं मैं रख भी कहां 基本 oportunался as a 3-4 1 पड़ता क्योंकि पोड़ा से कि से निकलते है टहुझे कि इसको आच्छे से नहीं धोलो न मन उटेभा को चान्ती नहीं मिलती सभी तो इस तरीके की चीजों मेंसे निकलता ही रहता है तो मैंने मैथी दो लिए और अब इसका आटा गूत हूंगी मैं तो चलिए आपको दिखाऊंगी बेक कैमरे से कि मैं मैथी का आटा जो है कैसे बनाती हूं तो यह मैंने आटा ले लिया यहां पर और इसमें डालूंगी मैं मसाले जो कि नमक है थोड़ी सी मिर्ची डालूंगी और थोड़ा सा इसमें डालूंगी हल्दी पावडर और धनिया पावडर और थोड़ी सी डालूंगी इसमें अजमाई और यह डालूंगी मैं मसाला जो कि है मैथी ड़ाला है एक मैंड़ना भी लिया था यही कि अरका देखों कर लिया हैं तो यह दहने में मिक्स कर लिया था ज़ल गोगो दलिवा है और इसको अच्छे से हातों से अपना दीरे दीरे इसको मिक्स कर लेंगे और सबसे जरूरी चीज इसमें डालूँगी मैं थोड़ी सी मलाई है और बाकी थोड़ा सा नहीं दूद है इसमें तो इसको मैं डाल दूँगी मलाई के साथ मैंने लूद ले लिया है मैंने थोड़ा सा तो इसको अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी इस तरीके से अपना थोड़ा थोड़ा पानी थोड़ा थोड़ा ही लेकर डालते रहना इसमें से तो यह आटा मेरा लग चुका और देखो बहुत अच्छे से सैट हो चुका है और इसको ना मैं थोड़ी देर के लिए रख दूंगी इसको और थोड़ा सा ओयल लगा के और इसको मैंने बाद में इस तरीके से परदिया और बहुत अच्छे से सैन हो चुका है और इसके ना सिंपल पराथे भी बहुत अच्छे लगते हैं जैसे कि चटनी से खाई आचाड से और मिर्च वाले अच्छे से चाय के साथ में बहुत टेस्टी लगते हैं यह वाले पराथे तो देखिए कितने अच्छे है मैती लग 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 रहा है यह पराथे आठा आठा देखने में तो पांच मा्ट के लिए आठा रख दो तो सेट हो जाता है हमारा आठा और उसके बाद बना लोंगी में खाना तो यह अँर बनारियों मैं पराथे मैती के पराथे बहुत अच्छे लगते सिंपल भी अच बहुत अच्छे देखने में लग रहे हैं वैसे ही खाने में बच्चों को बहुत पसंद आए मैं थी के पराथे खाते हैं यह कैसी एक पराथा है यहां सबसे पहला घाय पराथश, निकालता हैं वेलेश, खाएल में आए पराथे काया है, देखने मेर खाहे मिल जा आी दिना तो किसी घटी, आगा डी इस आज अए मही पराथे यह, बहुत अच्छे पराथे सरे अने में दहिए, कहुत खानी है और दही बूरा था वैसे लेकिन बूरा डालना भूल गई है इसमें और अचार है देखिए तो आप लोग भी खा लीजिए यहां पर और उसके बाद मैं मैं सब सफाई वगरा सब को खिलाने के बाद मैं और मैं लग गई हूं अपने आलू बनाने के लिए जो कि मेरे आलू ब अच्छे नहीं लगते तो यहां पर मैंने यह डाल लिया देशी खी तो थोड़ा सा जादा हो गया था तो मैंने निकाल लिया उसमें से और उसमें डाल दिये मैंने हरी मिर्ची जो कि मैंने कट करके रखी थी और उसके बाद मैं अपने आलू डाल दिये इसमें तो इनको न और नमक, ब्रतवाला, तो वही पढ़ता है इसमें, और देशी घी में फ्राइ करते हैं इसको, तो देखिए इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी, और ये मेरा खाना होगा, मतलब मेरा ब्रतवाला, तो मैं अपना भी तयार कर लूँगी बाद में, पूरी साफ सफाई कर मैं अपना बनाती हूं, तो देखिए मेरी प्लेट भी लगके तयार हो चुकी है, दही है, वो भी नमक और काली मिर्च वाला और हल्वा था, तो आप लोग भी खा लीजिए, तो हमारा सब का खाना पीना हो गया है, सब का हो चुका खाना पीना क्योंकि मैं सब को खिलाने के कि मिर्चो अज़ाती है और राधी तो उसके बाद ही बनाती हूं, आलू ज़र रहले टो हमने टो मैं ने करने के बादा ने कली है तो मैंने भी खा लिया है मतलब गार टो मैं हमेछी हूं और बच़ों को प्राधय को बहुत अट बगते हैं अगते तो यह फान कहाया हँती ह क्योंकि मैं थी हो बथुआ हो इस तरह के न उसको ज्यादा पसंद है तो मैंने का चल तेरे लिए ऐसे अलग माड़ दिया करूंगी क्योंकि घर में वैसे नहीं खाते जैसे सबजी के साथ मैं ऐसे खा सकते हैं चार वगरा के साथ में यह वाले परांथे और आज जैसे मैंने को बढ़ा किया थे लेकिन अलुके लिए मना कर दिया था कि आलू के नहीं खाने आज इसी के खाने मैं थी मैं क्योंकि मसाला हुए रडाल के बनाए थे न और अच्छे भी लगते हैं तेस्टी लगते हैं और जो मेरा आज वीडियो गया है न जो भाहिया भापी वाला बहुत अच्छा लगा तो उसके लिए आप मलब दिल से बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का जो मेरे परिवार को इतना प्यार करते हो आप सब तो बहुत अच्छा लगता है मुझे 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 इस तरह की कमेंट आते हैं तो बहुत अच्छा लगता है और एक बहन है उनका कमेंट आ रहा है, कि, मेंäg लिए उनका भी बहुत अच्छा कमेंट आया, कि आपके भाई आभाभी बहुत अच्छे हैं, और बहुत बड़ा कमेंट है, मुझे याद नहीं आ रहा, और क्या था उसमें, कि हाँ, आपके पती को कितना टाइम हो गया गए हुए क्योंकि उनको पहले पता नहीं था तो उन्होंने ये बोला कि हमारे यहां आना आप अपने पती को लेके फिर उन्होंने बाद में वीडियो देखा न तो उस पर उन्होंने कमेंट किया कि महन मुझे पता निह था कि ऐसा हो गया हैं कि क्योंकि देखिए नहीं और यूय नहीं पता हो तो मैंने कलो बता ने तो मेरे पती को ना चार साल हो चुके हुए मतलब मार्च में, मतलब एस माईन जनवरी चल रही है मार्च में हो जाएंगे उनको ती चार साल हो जाएंगे पूरे चलो बता देती हूं और आप सब का फिर से बहुत-बहुत धन्यवाद जो मेरे परिवार को आप लोग इतना प्यार करते हो सब इतने प्यारे-प्यारे कमेंट करते हो तो बहुत अच्छा लगता है मुझे तो फिर इस वीडियो का मैं यहीं पर एंड करूंगी और मिलूंगी आप से एक अच्छे से वीडियो के साथ और अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें और जो न्यू चेनल पर आ रहे हैं वो प्लीज सब्सक्रा बाइ बाइ